हाँ नमस्कार साथियों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। आपका प्रेम और प्यार स्नेह है सदा मेरे साथ रहा और मेरा आपके प्रति जुड़ाव रहा। इसका परिणाम है कि महज 10-15 दिन हुए हैं अपने को इस YouTube चैनल को शुरू किए हुए और आप 1000 से अधिक विद्यार्थी इसको सब्सक्राइब कर चुके हैं। इसके लिए मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, शुभाशीष आपकी इस स्नेह प्रेम प्यार के लिए धन्यवाद मित्रों। तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं CAG. इसका अंग्रेजी में जो पदनाम है वो तो है comptroller and auditor general of India और हिंदी में है ये भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। ये पद बहुत ही महत्वपूर्ण पद है और ये ब्रिटेन से हमने ग्रहण किया। ब्रिटिश सत्ता जब भारत में थी तो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा, भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन सॉरी, उसके द्वारा इस पद को पहली बार क्रिएट किया गया था। फिर इसका पदनाम बदल करके और महालेखा परीक्षक हो गया। 1919 के अधिनियम में ये सरकारी नियंत्रण से ये पद मुक्त हो गया। लेकिन ध्यान रहे, ब्रिटिश CAG और भारतीय CAG में अंतर ये है कि वो नियंत्रक का काम भी करता है ब्रिटेन वाला और लेखा परीक्षण का काम भी करता है, लेकिन भारत में जो CAG है वो नियंत्रक का कार्य नहीं करता है, केवल ऑडिट का काम करता है, लेखा परीक्षण का काम करता है। तो मित्रों, आज ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है जिससे लेकर के बहुत सवाल बनते हैं। चलिए आज चर्चा करते हैं इसके ऊपर। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसको हम यदि शॉर्ट रूप में कहें तो C and A G, comptroller and auditor general of India. ये भारतीय संविधान के भाग तो है पाँच में और इसकी व्यवस्था है आर्टिकल 148 टू आर्टिकल 151 तक, 148 से एक सौ इक्यावन। और ये पद हमने ग्रहण किया है कहाँ से? ये ग्रहण किया है हमने ब्रिटेन से। और इसकी नियुक्ति होती है, क्या होती है? नियुक्त होता है ये। और भारत में इसकी नियुक्ति करते हैं कौन? राष्ट्रपति। आर्टिकल 148 के तहत president of India comptroller and auditor general of India की नियुक्ति करते हैं। तो पदनाम में एक नियंत्रक आ रहा है और एक आ रहा है लेखा परीक्षण। तो ध्यान रहे, सिर्फ ये लेखा परीक्षण का काम करता है, नियंत्रक का कार्य नहीं करता है। इसलिए सवाल जब पूछता है कि CAG निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता है, तो ध्यान रखना नियंत्रक का कार्य ये नहीं करता है। तो यदि हम इसकी बात करें कि भाई इसका पद सर्जित कब हो रहा है, तो अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट के अंतर्गत पहली बार इसका पूर्ववर्ती नाम की लेखा परीक्षक, लेकिन वास्तव में अगर देखा जाए तो हम इसका क्रिएशन मानते हैं 1919 के एक्ट द्वारा, और 1919 का एक्ट लागू होता है 1921 से। अतः पद रचना जो है इसकी होने को ये 1860 से अस्तित्व में आ गया था, अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट के समय से चर्चा चल रही है, लेकिन इसमें काफ़ी समय में बदलाव होता रहा है। अब आपसे पूछे कि भारत में राष्ट्रीय वित्त, भारत में राष्ट्रीय वित्त का संरक्षक कौन है? तो CAG भारत में राष्ट्रीय वित्त का संरक्षक है। क्यों संरक्षक है? क्योंकि इस पर निर्भर है कि संघ और राज्य ने जो खर्च किया है डेवलपमेंट पे या विभिन्न प्रकार की योजनाओं का जनता को लाभ देने के लिए, उसकी ऑडिट करने का काम CAG पर है। और ये बहुत ही बारीकी से, अगर पॉइंट पच्चीस पैसे का भी अंतर है तो ये वहां प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएगा।
इसलिए भारत में राष्ट्रीय वित्त का क्या कहलाता है? संरक्षक। लेकिन आपसे पूछे कि भारत में राष्ट्रीय वित्त का नियंत्रक कौन है, तो नियंत्रक आरबीआई होगी, कैग नहीं, क्योंकि हम बात कर चुके हैं कि यह नियंत्रक का कार्य नहीं करता। 1919 तक ये नियंत्रक का कार्य करता था और 1935 के एक्ट में फिर इसके नियंत्रक का कार्य इससे हटा लिया गया था। तो भारत ने जब कैग का मॉडल अपनाया तो भारत ने 1935 के एक्ट वाला कैग का मॉडल अपनाया है। अतः भारत ने किस एक्ट आधारित कैग का मॉडल अपनाया है? 1935 के एक्ट वाला कैग का मॉडल अपनाया है। अब हमसे पूछे कि बताइए कैग के लिए योग्यता क्या है, कौन कैग बनेगा? तो ध्यान रहे कैग आई डबल ए एस होता है, Indian audit and account service का ये टॉप मोस्ट अधिकारी होता है। एक तरह से Indian audit and account department का ये चीफ होता है, जिसे बहुत ही ज़्यादा अनुभव होता है और ये उम्र के लास्ट पड़ाव में जाकर के इस व्यक्ति को क्या बनाया जाता है, कैग बनाया जाता है। तो योग्यता तो आई डबल ए से भर्ती हुआ हुआ होता है और प्रधानमंत्री और एक समिति गठित होती है और वो नाम तय करते हैं कि कैग कौन बनेगा, राष्ट्रपति को रिकमेंड कर देते हैं। तो इस व्यक्ति को जो कि इस आई डबल ए एस का टॉप मोस्ट अधिकारी होता है, इसका नाम तय होकर के राष्ट्रपति के पास पहुंच जाता है और राष्ट्रपति इसे बतौर कैग के तौर पर नियुक्त कर देते हैं। अब यदि आपसे पूछे कि इस कैग का कार्यकाल क्या है, तो ध्यान रखना इसका कार्यकाल 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु, जो भी पहले हो, जो भी पहले हो, या तो नियुक्ति से 6 साल हो जाए, नियुक्ति से 6 साल हो जाए या उम्र पहले हो जाए। आप देखना यूपीएससी 6 या 65, स्टेट पीएससी 6 या 62, ठीक है, कैग 6 या 65, चीफ इलेक्शन कमिश्नर 6 या 65। तो इसमें प्रथम 6 वर्ष तो है कि यदि आपकी उम्र है, मान लीजिए आप <clears throat> इस समय 57 साल के हैं, तो छः साल काम करेंगे तिरसठ तक। लेकिन आप बने ही तिरसठ साल के हैं तो सिर्फ अब आप दो ही साल काम करेंगे, क्योंकि आपकी उम्र पहले हो जाएगी। अतः या तो आप छः वर्ष या आप पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले कर लें, तब तक आपका कार्यकाल रहेगा। अब ध्यान दीजिए विद्यार्थियों, हमसे पूछता है एक सवाल कि निम्न में से कौन सा पदाधिकारी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य नहीं करता है? तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य नहीं करने वाले की छटनी हमसे करवाता है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत का मतलब प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट, यानी जो पद प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट रखा गया है उसे जब चाहे आप हटा सकते हैं, लेकिन CAG को आप जब चाहे नहीं हटा सकते हैं। अतः यहाँ ध्यान ये रखना है नोट डाल के कि यह यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य नहीं करता। यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य नहीं करता, नहीं करता है। इसका मतलब हुआ कि आप इसे जब चाहे नहीं हटा सकते हैं, जब चाहे नियुक्त कर लिया और जब चाहे हटा दिया, क्योंकि इस पर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है भारत सरकार और 28 राज्य सरकार और यूनियन टेरिटरी, उन सब का ये <laughs> ऑडिट परीक्षण करना है। तो कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो, और ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य नहीं करता। अब यदि इसे हटाना पड़े आपको CAG को, तो ध्यान रखना CAG साबित कदाचार या तो भ्रष्टाचार का आरोपी साबित हो जाए या कार्य करने में असमर्थ हो। साबित कदाचार और असमर्थता के आधार पर, और ये कैसे हटेगा? ये सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तरह हटेगा। किसकी तरह हटना है? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तरह। यहां ध्यान रखिए, मैंने उच्चतम न्यायालय को सुप्रीम कोर्ट एससी लिख दिया है शॉर्ट में। इसका मतलब है कि जैसे उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश हटता है ये वैसे हटेगा।
कुछ बच्चे यहाँ महाभियोग शब्द यूज कर देते हैं कि सर ये सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश तो महाभियोग की तरह हटता है, तो ध्यान रखना महाभियोग शब्द केवल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए है। महाभियोग जैसी प्रक्रिया सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जजेज के लिए है और कैग और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए है सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तरह। यानी जैसे उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश हटेगा उस तरीके से आप कैग को और सीईसी को हटा सकते हैं। तो किस आधार पर हट रहा है? या तो भ्रष्टाचार का आरोपी साबित हो जाए या कोई फिजिकली या मेंटली किसी प्रकार की डेफिशिएंसी है तो वो व्यक्ति उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की तरह हटाया जा सकेगा। और प्रस्ताव कहाँ आएगा? संसद में आएगा। लोकसभा और राज्यसभा अपने विशेष बहुमत से इसको पारित करने के बाद और कैग पद मुक्त हो सकेगा। अब हमसे पूछे कि हमारे प्रथम कैग, भारत के प्रथम comptroller and auditor general of India कौन थे? तो वो थे वी नरहरि राव। कौन थे? वी नरहरि राव, 1948 टू 54। और आपसे पूछे कि बताइए वर्तमान वर्तमान C&AG कौन है? तो इस समय हमारे सीजी हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। या तो आपसे फर्स्ट पूछेगा या आपसे वर्तमान पूछेगा। तो फर्स्ट हमारे हैं वी नरहरि राव और एट प्रेजेंट कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू। एक पद और ध्यान रखना मित्रों, एक पद और है सीजीए, और वो इस समय वर्तमान में एस एस दुबे हैं, एस एस दुबे हैं। और कई बार अब ये पूछने लगा है तो ध्यान रहे ये कैग है और ये सीजीए है, अतः ये केवल भारत सरकार के लिए। इस पर जिम्मेदारी किसकी है? ये केवल भारत सरकार के मामलों को देखता है सीजीए। लेकिन कैग, ये कैग जो है अभी अपन बात करेंगे, ये भारत सरकार भी और 28 राज्य और आपके 8 यूनियन टेरिटरी, उन सब पे और व्यवस्था देखेगा कैग। लेकिन भारत सरकार की मदद करने के लिए एक लेखा सेवा का ही अधिकारी होता है सीजीए। अतः ये वर्तमान में है हमारे एस एस दुबे। तो पूछ लेगी वर्तमान में CAG तो कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू है। और वर्तमान में सीजीए कौन है? एस एस दुबे। अब ये कैग काम कैसे करता है, देखिए सबसे ऊपर हम बात करें कि ये हमारा कैग है और इस पर दायित्व है किसका? संघ प्लस यूनियन टेरिटरी, संघ और संघ शासित क्षेत्र यानी भारत सरकार और राज्य, 28 राज्य। अतः कैग संघ, संघ शासित क्षेत्र और इन राज्यों की ऑडिट परीक्षण करना है। तो ध्यान रखिए ये संघ से संबंधित ऑडिट कर रहा है। इस एक को मैं लिख रहा हूं यानी ऑडिट लेखा परीक्षण। कैग ने भारत सरकार और संघ शासित क्षेत्रों की ऑडिट की और कुछ कमियां पाई, उन कमियों को ये प्रश्नगत कर देगा। जो कमियां कहीं भी कोई वित्तीय अनियमितता है तो उस वित्तीय अनियमितता को ये उजागर करेगा, सरकार से ये सवाल पूछेगा, सरकार यहाँ जवाब देगी तो उस प्रश्नवाचक चिन्ह को हटा देगा। यदि सरकार जवाब नहीं दे पाई है तो ये जाकर के घोटालों में उजागर होना है। इसलिए अब ये ऑडिट करते हुए और एक रिपोर्ट तैयार करेगा। क्या तैयार कर रहा है? रिपोर्ट, ये प्रतिवेदन। और ये प्रतिवेदन ये किसको भेज देगा? राष्ट्रपति को। कैग ने भारत सरकार और संघ शासित क्षेत्रों के लेखाओं का परीक्षण किया, एक ऑडिट की और <laughs> एक रिपोर्ट तैयार की, और रिपोर्ट तैयार करके किसको भेज देता है? राष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति इसे कहाँ भेज देंगे? राष्ट्रपति इसको भेज देंगे लोकसभा अध्यक्ष को।
राष्ट्रपति ने इसको कहाँ भेज दिया है? लोकसभा अध्यक्ष को। और लोकसभा अध्यक्ष इस रिपोर्ट को कहाँ भेज देता है? लोक लेखा समिति, लोक लेखा समिति, पब्लिक अकाउंट कमेटी, पीएसी। इस लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष है ये 1967 से विपक्ष का सदस्य होता है। ध्यान रखना, किसका सदस्य होता है? विपक्ष का सदस्य। अतः विपक्ष में से किसी एक को और इस लोकलेखा समिति का अध्यक्ष और तय करते हैं लोकसभा अध्यक्ष। और ये व्यवस्था एक परंपरा है, ये ये विपक्ष का सदस्य एक प्रथा अनुसार है, एक कस्टम है, ये परंपरा है ये कि इसका अध्यक्ष जो है वो होगा विपक्ष का सदस्य। अतः जिस तरह से इसने भारत सरकार की ऑडिट की रिपोर्ट तैयार की, राष्ट्रपति को भेजा, राष्ट्रपति ने लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष ने लोकलेखा समिति, और लोकलेखा समिति का अध्यक्ष जो होता है वो विपक्ष का सदस्य होता है। अब ध्यान दीजिए आप, CAG चाहकर भी भारत सरकार का पक्ष नहीं ले सकता है। अगर CAG चाहे तब भी पक्ष ये इसका नहीं ले पाएगा। क्यों? लास्ट में कौन बैठा हुआ है? विपक्ष का सदस्य। और विपक्ष का काम ही क्या है? बाल की खाल निकालना है। इसलिए ये चाह करके भी इनका पक्ष नहीं लेगा। तो जिस तरह से संघ की ऑडिट होती है उसी तरीके से ऑडिट करेगा अब राज्य की। और राज्य की ऑडिट करने के पश्चात यानी जो जो कमियां राज्यों में पाई जाएंगी उनको प्रश्नगत करेंगे और प्रश्नगत करते हुए एक रिपोर्ट तैयार करेंगे और रिपोर्ट किसको भेज दी जाएगी? राज्यपाल को। ध्यान रखना, जी का मतलब यहाँ क्या है? राज्यपाल। और राज्यपाल इस रिपोर्ट को कहाँ भेज देगा? विधानसभा अध्यक्ष को। विधानसभा अध्यक्ष को। और विधानसभा अध्यक्ष जो है वो इस रिपोर्ट को राज्य में भी एक लोकलेखा समिति है उसको भेज देगा। अतः ऑडिट की एक रिपोर्ट तैयार की, राज्यपाल को भेजा, राज्यपाल ने कहाँ भेज दिया? विधानसभा अध्यक्ष को। विधानसभा अध्यक्ष राज्य में भी एक लोकलेखा समिति है, अतः उस लोकलेखा समिति का अध्यक्ष भी कौन होना है? विपक्ष का सदस्य होना है।
इसलिए इस तरह से इसकी कार्यप्रणाली है। <clears throat> पुनः एक बार देखिए, CAG पर दायित्व है कि वो भारत सरकार और राज्यों की ऑडिट परीक्षण करे और भारत सरकार का ऑडिट करने के बाद एक रिपोर्ट तैयार करेगा, रिपोर्ट राष्ट्रपति को भेजेगा, राष्ट्रपति से लोकलेखा समिति के अध्यक्ष के पास भेजेंगे। लोकलेखा समिति का अध्यक्ष होता है विपक्ष का सदस्य। ये उन्नीस सौ सड़सठ से एक स्वस्थ परंपरा है कि सरकार द्वारा किए गए कार्यों की जांच CAG द्वारा होते हुए और लास्ट में विपक्ष तक पहुंचे, ताकि किसी प्रकार का कोई भ्रष्टाचार या गड़बड़ नहीं हो पाए। इसी तरह से राज्य में राज्य की ऑडिट करेगा, ऑडिट करने के बाद एक रिपोर्ट तैयार करेगा, रिपोर्ट राज्यपाल को भेजेगा, राज्यपाल विधानसभा अध्यक्ष को, और विधानसभा अध्यक्ष राज्य में भी एक लोकलेखा समिति होती है, उस लोकलेखा समिति के अध्यक्ष को भेजेंगे और यहाँ भी विपक्ष का सदस्य होता है। तो हम बात कर रहे हैं किसकी? लोकलेखा समिति। अतः ये दो समितियां इसके साथ जुड़ी हुई हैं, एक आपकी लोक लेखा समिति जिसको हम कहते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी, और एक प्राकलन समिति जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं एस्टीमेट कमेटी, अर्थात अनुमान समिति। ये संसद की स्थायी समितियों में से, स्थायी वित्तीय समितियों में से है। अतः ये लोकलेखा समिति जो है इसे रखवाली वाले कुत्ते की उपमा दी गई है। रखवाली वाले कुत्ते की उपमा वॉच डॉग से और देखा गया है। और इस CAG को इस लोकलेखा समिति की आंख और कान कहा गया है, और यहाँ विपक्ष का सदस्य है इसलिए इसकी वॉच डॉग से तुलना होती है। तो हम देखते हैं कि अब वर्तमान में संघ में लोकलेखा समिति का अध्यक्ष तो कौन है और राज्य में कौन है। <clears throat> तो इनके अध्यक्ष जो हैं वो कौन-कौन है? संघ में पीएससी के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी, अधीर रंजन चौधरी, और ये हैं कांग्रेस के। और यदि हम बात करें राजस्थान की, आप जिस जिस राज्य के रहने वाले हैं <clears throat> तो राजस्थान में पीएससी का अध्यक्ष पहले गुलाब चंद कटारिया थे, लेकिन वो राज्यपाल बन गए हैं, तो राजेंद्र राठौड़, बीजेपी। थोड़े समय पहले तो गुलाब चंद कटारिया हुआ करते थे, लेकिन श्रीमान गुलाब चंद कटारिया इस समय राज्यपाल हैं, अतः वो यहाँ से जा चुके हैं। तो स्टेट में पीएससी का अध्यक्ष राजेंद्र सिंह राठौड़ है और यूनियन में कौन है? अधीर रंजन चौधरी। अतः मित्रों, जो भी बनने वाले सवाल इसमें हैं तो इसको पूरा आप वीडियो को देखते हुए और बिंदुवार इसको आप नोट कर लें, याद करें, क्योंकि परीक्षा में कई बार सवाल डीपली जा कर के पूछ लेता है, कई बार सतही पूछ लेता है। अतः हमें जो सवाल जिस तरीके से आ रहा है उसके आधार पर अपने आप को तैयार करना है। धन्यवाद।